तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। जी ट्वेंटी मीटिंग में एक चेहरा जो सबसे ज़्यादा सुर्खियों में आया था वो थी इटली की पीएम जो जॉर्जिया मेलोनी थी। अब क्यों आए थी, कैसे आए थे वो मैं आपको अभी बता रहा हूँ, लेकिन उनका उनके पार्टनर यानी एक तरह से जो उनके हस्बैंड थे, दस साल पुराना रिलेशनशिप ख़त्म हो गया, यानी एक तरह से तलाक हो गया। अब तलाक होने के बाद अब दस साल पुराना रिलेशनशिप, इन दोनों के बीच एक सात साल की बेटी। अब ये चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जब से जी ट्वेंटी की मीटिंग हुई और साथ ही जब मोदी जी के साथ उनकी कुछ तस्वीरें वायरल हुई, तो जो लोग आप लोगों में से सोशल मीडिया पे थोड़ा बहुत भी एक्टिव होंगे, चाहे फेसबुक चाहे इंस्टाग्राम, वो तमाम लोग अगर रील सेक्शन को स्क्रॉल कर रहे होंगे तो ऐसा हो ही नहीं सकता कि मोदी जी और जो मेलोनी थी इनसे संबंधित कुछ फ़नी मीम्स और मोदी जी की आवाज़ में डब किए हुए कई गाने आपकी आंखों के सामने ना गुजरे हों। यानी उन रील्स में ऐसा दिखाया गया कि जो मोदी जी हैं वो मेलोनी को पसंद कर रहे हैं, इधर मेलोनी उनको भाव नहीं दे रही। यही तमाम तरह की वो हास्यप्रद चीज़ें, उसको कॉमेडी तक ही रखे तो अच्छा होगा। लेकिन अब जब ये न्यूज़ निकल के सामने आई कि मेलोनी जो है अपने पति को छोड़ रही हैं, तलाक हो रहा है, उनका स्टेटमेंट भी था कि हम लोगों के बीच चीज़ें ज़्यादा बेहतर थी नहीं, तो अब दूर रहने में ही हम लोगों की भलाई है। तो जैसी ये चीज़ निकल के सामने आई तो फिर जो मीम्स एंड कंपनी है फिर से एक्टिव कि मोदी हैं तो मुमकिन है, यानी मोदी जी ने तलाक करवा दिया। हालांकि एक तरह से इसको मजाक में ही लिया जाए, इसमें कोई सत्यता नहीं है, लेकिन एक मीम्स के बीच में जहां सुर्खियों में थी वहीं एक खबर और आई, तो मुझे लगा आपको बताना चाहिए। अब आते हैं आज की कहानी का रुख करते हैं, और आज की कहानी की बात करूं तो आज की कहानी एक ऐसी कहानी है जिस कहानी में एक स्टेटमेंट मैं देना चाहूँगा स्टार्टिंग में ही कि आमतौर पे कोई कातिल होता है, कोई जालसाज होता है, कोई क्रिमिनल होता है। अब क्रिमिनल और कातिल या फिर कोई जालसाज, इन सबका चेहरा अगर अपनी आंखों के सामने एज्यूम करें तो एक भयानक सी छवि निकल के सामने आती है कि अगर कातिल है तो हाथ में चाकू लिए, भयानक सा चेहरा होगा, आंखों में खून भरा होगा, लेके एक आदमी के पीछे दौड़ रहा होगा, खून टपक रहा होगा। एक जालसाज या फिर एक क्रिमिनल का चेहरा अगर सोचें तो वहाँ पे एक छवि निकल के सामने आती है कि जो जालसाज होगा बाकायदा हुडी लगाया होगा, लैपटॉप के सामने बैठा होगा, किसी भी मोबाइल को, किसी भी सिस्टम को हैक कर लेता होगा, एक बढ़िया चश्मा, गॉगल वगैरह सब सारी चीज़ें लगा के, आंखों में पावर होगी। ये तमाम चीज़ें जब सोचते हैं तो कहीं ना कहीं जो चाहे कातिल हो, चाहे हत्यारा हो, चाहे कोई हैकर हो, किसी भी की छवि जो होगी वो हम लोगों की आंखों के सामने कभी अच्छी नहीं आती, यानी कोई खूबसूरत चेहरा नहीं आता। लेकिन अगर ऐसा हो कि कोई कातिल हो या फिर उसने कोई क्राइम किया हो, कोई क्रिमिनल हो, अगर वो खूबसूरत भी हो तो कहीं ना कहीं फिर ये कहानियाँ जो होती हैं और इंटरेस्टिंग हो जाती हैं, क्योंकि खूबसूरती अपने आप में ही एक जाल है।
अब अपने आप में खुद एक जाल, उसके बाद वो जालसाजी और करे, तो अब सोचिए कि वो जाल कितना गंदा होगा और फंसने वाले आदमियों की गति क्या होती होगी। तो आज की कहानी एक ऐसी ही खूबसूरती के जाल, जिसको आमतौर पे आजकल की भाषा में हनी ट्रैप कहा जाता है, उसी की एक कहानी है। तो सीधा सीधा इस कहानी का रुख करते हैं और इस कहानी की शुरुआत होती है 10 अक्टूबर, यानी अभी कुछ दिन पहले की ही बात है। 10 अक्टूबर को एक थाना लगता है, डीएलएफ थाना, और ये डीएलएफ थाना है गुड़गांव में। गुड़गांव के सेक्टर 29 में ये डीएलएफ थाना है और 10 अक्टूबर की ये तारीख है जब एक शख्स इस थाने के अंदर जाता है। अब जैसे ही थाने के अंदर जाता है, जाने के बाद चूँकि बड़ा अमीर शख्स था तो उसको देखने के बाद पुलिस वाले फ़ौरन कुर्सी देते हैं, उसको बैठाते हैं। बैठाने के बाद पूछते हैं कि भैया आज यहाँ का रास्ता कैसे भूल गए। अब ये चीज़ जब वो शख्स सुनता है तो कहीं ना कहीं उसकी हाव भाव से, उसको देखने से ऐसा लग रहा था कि उसके चेहरे की हवाइयाँ उड़ी हुई हैं। पुलिस वाले उसको बैठाते हैं, पानी देते हैं, इत्मीनान से पूछते हैं कि क्या हुआ। थोड़ी देर तक एकदम चुप, न कुछ बोल रहा न कुछ कह रहा, ऐसा लग रहा कि कुछ बताना भी चाह रहा, फिर हिम्मत भी नहीं हो रही। अब ये चीज़ देख देख के पुलिस वाले भी परेशान हैं कि आखिर कौन सा मामला, ये क्यों आए हैं। उसके बाद वो शख्स जो थानेदार थे उनसे कहता है कि मुझे आपसे अकेले में बात करनी है। अब ये चीज़ जब थानेदार सुनते हैं तो ठीक ठाक शख्स था, अच्छा खासा बैकग्राउंड था उसका, तो फ़ौरन सबको बाहर करते हैं और कहते हैं कि ठीक है बताइए क्या बताना है। इसके बाद वो शख्स कहता है कि मेरे साथ बहुत गलत हुआ है और किसी ने मुझे बुरी तरीके से लूट लिया है और मुझे लग रहा है कि आने वाले टाइम में भी वो मुझे लूटेगा। अब ये चीज़ जब पुलिस वाले सुनते हैं, खासकर जो थानेदार थे, तो उन्हें लगा कि ये क्या है, चलो एक बार लूट लिया वो तो समझ में आता है, लेकिन आने वाले टाइम में फिर से लूटेगा, ये कैसे पॉसिबल है। इसके बाद फिर कहते हैं कि आप एक काम कीजिए, क्या हुआ था सारी चीज़ें इत्मीनान से बताइए। इसके बाद ये जो शख्स आए थे इन्होंने अपनी पूरी कहानी बताई और कहानी फिर पहुंच जाती है लगभग चार महीने पहले। दरअसल चार महीने पहले अपने दोस्तों के साथ बैठे थे। <clears throat> बैठने के दौरान आपस में सब हंसी मजाक कर रहे हैं, पार्टी की तैयारी हो रही। इसी दौरान एक शख्स था जिसके फ़ोन पे लगातार नोटिफिकेशन आ रहे थे। अब नोटिफिकेशन आ रहे थे, उसके बाद वो चैट करने में बिज़ी हो गया। अब वो जब चैट करने में बिज़ी हुआ तो फिर इनके मन में क्यूरियोसिटी जगी। इन्होंने फिर पूछा कि क्या है, किससे बात कर रहे हो। इसके बाद उस शख्स ने कहा, वो भी लगभग इन्हीं की उम्र का था, लगभग 25 से 26 साल का। उस लड़के ने कहा कि एक ऐप है, इस पे आप अगर जाते हो, इसको इंस्टॉल करते हो तो यहाँ पे आपको सुंदर सुंदर लड़कियाँ मिलती हैं, आप इन लड़कियों से दोस्ती कर सकते हो। दोस्ती करने के बाद अगर दोस्ती आगे बढ़े तो फिर मेल जोल भी हो जाता है, पार्टी, डेटिंग, इन तमाम जगहों पे आप लेके जा सकते हैं। अब ये चीज़ जब ये वहाँ से सुनते हैं तो सुनने के बाद इन्हें भी लगा कि बढ़िया ऐप है, मैं भी ट्राई करता हूँ। इसके बाद ये घर पे आते हैं, आने के बाद उस ऐप को इंस्टॉल करते हैं। इंस्टॉल करने के बाद अलग अलग प्रोफाइल्स लड़कियों के, लड़कों के इनके सामने आते हैं। अब जो लड़कियां इन्हें पसंद आती हैं उनको ये राइट स्वाइप कर देते हैं, जिनको नहीं पसंद आती उसको लेफ्ट कर देते हैं। और ऐसी ही एक प्रोफाइल थी जिसका नाम था पायल।
ये पायल नाम की लड़की को देखते हैं, उसकी प्रोफाइल, उसकी सारी चीज़ें, उसका बायो और उसका एड्रेस, ये तमाम चीज़ें जब ये देखते हैं तो इन्हें लगता है कि शायद ये लड़की इनके इंटरेस्ट की है। फ़ौरन उसके पास रिक्वेस्ट भेजते हैं। इत्तेफाक से कुछ देर बाद रिक्वेस्ट एक्सेप्ट भी हो जाती है। उसके बाद सामने से ये मैसेज करते हैं, हेलो। आप सामने से ये मैसेज करते हैं, उधर से रिप्लाई आता है। आने के बाद फिर दोनों में बातचीत शुरू हो जाती है। पहले एक दूसरे के बारे में लोगों ने जाना। इन्होंने बताया कि ये इसी सेक्टर उनतीस में रहते हैं, अच्छा खासा बिजनेस है इनका, ठीक ठाक पैसा है, करोड़ों में प्रॉपर्टी है, माँ बाप के इकलौते हैं। उसके बाद उस लड़की ने अपने बारे में बताना शुरू किया कि मेरा नाम पायल है, मैं इसी गुड़गांव के सेक्टर सैंतालीस में रहती हूँ और यहीं पे रह के मैं पढ़ाई कर रही हूँ, कॉलेज स्टूडेंट हूँ और दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाई करती हूँ। इसके बाद फिर इतना कह कि इधर से बाय हो गया, उधर से भी बाय हो गया। एक दिन गुजर गया, फिर अगले दिन से मैसेज आया, अगले दिन से फिर मैसेज आया, फिर एक दूसरे के बारे में जानकारी लेनी एक दोनों ने शुरू की कि तुम पसंद क्या करती हो, किस तरह के तुम्हें गाने पसंद है, किस तरह से तुम्हें दोस्ती पसंद है, कैसे लड़के पसंद है, कैसी लड़कियां पसंद हैं। यानी ये जो businessman थे ये भी सेम इंटरेस्ट दिखा रहे थे, वो लड़की भी सेम इंटरेस्ट दिखा रही थी। इसके बाद फिर दोनों की दोस्ती और आगे बढ़ी। आगे बढ़ने के बाद फिर इन्होंने कहा कि एक काम कीजिए, अब चूँकि नॉर्मल ऐसे डेटिंग ऐप पे बात करना उस हिसाब से सही नहीं है, तो हो सके तो आप अपना नंबर दे दीजिए, या फिर हो सके तो फिर सोशल मीडिया पे कहीं INSTAGRAM या फिर फेसबुक आईडी वगैरह दे दीजिए। इतने दिनों में इन दोनों के बीच इस कदर दोस्ती हो भी चुकी थी कि जब इन्होंने नंबर मांगा तो फिर नंबर उसने दे दिया। उसके बाद फिर इन दोनों की फ़ोन पे बातचीत शुरू हो गई। अब बातचीत होती इन दोनों के बीच वीडियो कॉल होता। वीडियो कॉल के बाद दोनों आए दिन अब घंटों घंटों बात करने लगे। दोनों के बीच दोस्ती भी हो गई, दोनों के बीच नज़दीकियाँ बढ़ी, प्यार भी हो गया। अब जब प्यार हुआ, प्यार होने के बाद फिर इन दोनों ने कहा कि एक दूसरे से मिलते हैं। जब इन्होंने कहा तो लड़की ने मना कर दिया। मना करने के बाद कहा कि नहीं, अभी उस हिसाब से टाइम सिचुएशन मेरी सही नहीं है और अभी मैं तुम्हें उतनी जानती भी नहीं हूँ, तो थोड़े दिन इंतज़ार कर लो। इंतज़ार करने के बाद मुझे सही लगेगा तो मैं तुम्हें खुद बुलाऊंगी और बताऊंगी कि कहाँ मिलना है। अब ये चीज़ जब ये सुनते हैं तो उन्हें भी लगता है कि ठीक है। साथ ही इन्हें खुशी भी हुई कि लड़की बड़े अच्छे घर की है, बड़ी संस्कारी है कि नहीं मिलना चाह रही अभी। ये इंतज़ार करते हैं, बातचीत का सिलसिला बदस्तूर जारी रहता है और इसी बीच तारीख आती है एक अक्टूबर साल दो हज़ार तेईस, यानी आज से उन्नीस बीस दिन पहले की बात है। एक अक्टूबर साल 2023 को पायल और ये businessman दोनों एक दूसरे से बात कर रहे थे। बातचीत का सिलसिला फिर से मुलाकात पे जाके अटका। उसके बाद फिर लड़की ने कहा कि एक काम करो, आज तुम आ जाओ और मुझसे मिल ही लो। उसके बाद इन्होंने कहा कहाँ, तो फिर उसने अपना पूरा एड्रेस बताया और कहा गुड़गांव में जो सेक्टर सैंतालीस है वहीं एक बार है और उसी बार के बगल मेरा फ्लैट है, तो तुम आ जाओ।
अब ये बाकायदे भैया नहा धो के तैयार हुए। तैयार होने के बाद पहुंचते हैं। पहुंचने के बाद वहाँ पे वो लड़की मिलती है। मिलने के बाद जब ये उस लड़की को देखते हैं तो देखने के बाद बेहद खूबसूरत, यानी जो खूबसूरती शायद इन्होंने तस्वीर में भी नहीं देखी थी वो खूबसूरती उस लड़की की थी। फ़ौरन ये खुश होते हैं। उसके बाद कहते हैं कि चलो फ्लैट में चलते हैं। उसके बाद लड़की कहती है कि अब आए हैं, इतनी दूर से आए हो तो कुछ पार्टी वगैरह करते हैं, थोड़ा ड्रिंक वगैरह करेंगे, उसके बाद फिर वक्त गुजारेंगे, फिर तुम चले जाना। अब ये चीज़ जब ये सुनते हैं तो इन्हें और लगा कि ये तो और अच्छी बात है, लड़की साथ में ड्रिंक करने को भी तैयार। उसके बाद जिस बार के बगल उसका फ्लैट था, ये उस बार में जाते हैं और वहाँ से कुछ ड्रिंक वगैरह लेके आते हैं। आने के बाद एक तारीख को ये उसके रूम में जाते हैं। जाने के बाद अब गिलास में जाम परोसा जा चुका था, लड़की सामने थी। इसके बाद इन्होंने कहा कि अगर थोड़ी सी बर्फ़ मिल जाए तो पीने का मज़ा आ जाए, और शायद यही सब दिन की ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। ये चीज़ ये बोलते हैं। बोलने के बाद फिर लड़की किचन में जाती है, बर्फ़ लाती है। लाने के बाद ये लोग ड्रिंक करते हैं। करने के बाद फिर क्या हुआ क्या नहीं हुआ, एक तारीख बीत गई, दो तारीख भी बीत गई, तीन तारीख को जब ये उठते हैं, उठने के बाद फिर मोबाइल देखने की कोशिश करते हैं तो मोबाइल तो मिलता नहीं। इसके बाद फिर ये घड़ी और कैलेंडर देखते हैं तो पता चलता है कि ये एक तारीख से गिरे थे, एक तारीख से ये बेहोश हो गए थे और आज तीन तारीख है, यानी पूरे चौबीस घंटे से ज़्यादा का वक्त इन्होंने बेहोशी की हालत में गुजारा। अब फ़ौरन ही अपने आप को संभालते हैं, फ़ौरन मुंह धुलते हैं, कपड़े पहनते हैं। पहनने के बाद जैसे अपने जीन्स की पॉकेट में हाथ डालते हैं तो इनका फ़ोन गायब था। अब फ़ोन गायब था तो फ़ौरन ये वॉलेट चेक करते हैं तो पता चलता है वॉलेट भी गायब है। इसी दौरान इनकी नज़र एक शीशे पे पड़ी तो शीशे में इन्होंने देखा कि इनकी गले की जो चैन है वो भी गायब है। साथ ही इनके जो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, वो तमाम चीज़ें थी वो भी गायब। इसके बाद ये तमाम चीज़ें देखते हैं, बर्दाश्त करते हैं, वापस आते हैं घर। जैसे तैसे करके अपने आप को समझाते हैं कि चलो जो होना था हो गया, लेकिन कहानी तो यहीं से शुरू हुई थी। दरअसल जो डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड वो लड़की लेके गई थी, उसी डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से लगातार पैसे भी निकाले जा रहे थे और एक दो दिन के अंदर लगभग ढाई से तीन लाख रुपए निकाले जा चुके थे। इनके पास जो iPhone चौदह था वो भी लेके जा चुकी थी, यानी डेढ़ लाख का फ़ोन, साथ ही गले की चैन, साथ ही वैलेट में जो भी पैसे थे और डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड से भी ढाई लाख रुपए। अब कुछ टाइम तक ये बर्दाश्त करते हैं, लेकिन लगातार जब क्रेडिट कार्ड से इनकी शॉपिंग हो रही थी, पैसे निकाले जा रहे थे, तब इन्हें लगा कि ये बुरी तरह फंस चुके हैं और एक हनी ट्रैप के शिकार हो चुके हैं। इसके बाद ये थाने आते हैं और आने के बाद ये पूरी कहानी बताते हैं। अब पुलिस वाले जब ये पूरी कहानी सुनते हैं तो उन्हें भी लगा कि ये तो अजब मामला है। आमतौर पे हनी ट्रैप में आजकल क्या ट्रेंड चल रहा है कि वीडियो बना के ब्लैकमेल होता है, लेकिन यहाँ तो बस बुलाया और बेहोश किया, लूट लिया, तो ये कौन सा गिरोह है।
अब चूंकि iPhone था और क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, ये तमाम चीज़ें, साथ ही लड़की का नंबर भी था, तो पुलिस वालों ने कहा कि चलो ट्रेस करते हैं, पकड़ते हैं। इसके बाद 10 तारीख को ये कंप्लेन हुई थी, 10 ही तारीख से पुलिस वाले अब ट्रेस करना शुरू करते हैं। ट्रेस करना जब शुरू करते हैं उसके बाद अपना पूरा जाल बिछाते हैं, तो अंत में उस लड़की की जो लोकेशन है और iPhone का जो जीपीएस था वो मिलता है और लड़की असल में निकलती है दिल्ली की चावड़ी की। और लड़की को फिर जाते हैं पुलिस वाले, वहाँ से गिरफ्तार करते हैं। गिरफ्तार करके जब थाने लाते हैं और उसे पूछते हैं कि तुम कौन हो और तुम ऐसा क्यों कर रही हो और क्या तुमने पहली बार किया या इससे पहले भी कर चुकी हो, तब लड़की ने जो कहानी सुनाई उसे सुनने के बाद तो पुलिस वालों के कायदे से पैरों तले ज़मीन खिसक गई थी, क्योंकि ये लड़की कोई साधारण लड़की नहीं थी। दरअसल इस लड़की का नाम था सुरभि गुप्ता उर्फ पायल उर्फ साक्षी। तीनों में से आप कोई भी एक नाम पकड़ लीजिए, लेकिन असल जो नाम है वो है सुरभि गुप्ता। सुरभि गुप्ता जो दिल्ली का चावड़ी है वहीं की रहने वाली। शुरुआत से पढ़ने लिखने में बेहद होशियार। दिल्ली यूनिवर्सिटी से उसने ग्रेजुएशन किया। माँ बाप भी ठीक ठाक बैकग्राउंड वाले। तो जब दिल्ली यूनिवर्सिटी से उसने ग्रेजुएशन किया, उसके बाद इसके दिमाग में आया कि चलो एम बी ए करते हैं। तो एम बी ए इसे हिंदुस्तान का कोई भी कॉलेज समझ में आया ही नहीं। इसे लगा कि हिंदुस्तान में रह के एम बी ए क्या होगा। बैकग्राउंड ठीक ठाक था। इसने वीज़ा लगवाना शुरू किया। वीज़ा लगवाती है, पासपोर्ट बनवाती है और निकल जाती है यूएसए। यूएसए जाके वहाँ से एम बी ए करती है। अब विदेश से एम बी ए करना अपने आप में वैसे ही बड़ा महत्वपूर्ण होता है, खासकर हम हिंदुस्तानियों के लिए। उसके बाद फिर अलग अलग जगहों पे उसने जॉब के लिए अप्लाई किया। कई मल्टीनेशनल कंपनियों में उसने जॉब किया। ठीक ठाक पैकेज मिलता, ठीक ठाक सैलरी मिलती, लेकिन अब जहाँ जॉब करती वहाँ काम करना पड़ता। इधर जिस हिसाब से इसका इन्वेस्टमेंट था फॉरेन से एम बी ए करने में, वो चीज़ें उस हिसाब से रिकवर हो नहीं रही थी। इसे कहीं ना कहीं लगा कि जिस हिसाब से मैंने मेहनत की है, जिस हिसाब से मैंने पढ़ाई की है, शायद उसका बैकअप मिल नहीं रहा। तो फिर यहीं से इसके दिमाग में कुछ आइडिया आया और वापस ये हिंदुस्तान आ जाती है। हिंदुस्तान आती है। हिंदुस्तान आने के बाद इसके दो और लड़कों से मुलाकात होती है। एक का नाम था विशाल और दूसरे का नाम था सुशील। विशाल और सुशील के साथ जब ये मिलती है, ये तीनों लोग आपस में बातचीत करते हैं, तो तीनों की सोच, तीनों के बात करने का तरीका, तीनों का जो नज़रिया था वो लगभग मैच कर जाता है। तीनों के जहन में एक आइडिया आता है कि मेहनत करके, मजदूरी करके, कहीं नौकरी करके उस हिसाब से अमीर बना नहीं जा सकता, इसके लिए कोई शॉर्टकट तरीका अपनाना चाहिए। तो फिर क्या, तो फिर जिस हिसाब से इस सुरभि गुप्ता की खूबसूरती थी, उसे देखने के बाद फिर इन तीनों के जहन में एक आइडिया आया कि क्यों ना हुस्न का ही जाल बिछाया जाए। बड़े बड़े लोगों को फंसाएंगे, फंसाने के बाद ब्लैकमेल करेंगे नहीं, बस लूट के निकल लेंगे, तो ज़्यादा कार्रवाई भी नहीं होगी। तो फिर इन्होंने प्लान करना शुरू किया और सबसे पहले एक दिल्ली में जगह है लक्ष्मी नगर, वहाँ के एक रईसजादे को ये लोग फंसाते हैं। फंसाने के बाद ब्लैकमेल करते हैं। ब्लैकमेल करके फिर पैसे वगैरह लूट के फरार हो जाते हैं। इत्तेफाक से वो शख्स डर जाता है अपनी इज्जत, अपनी आबरू को लेके, कहीं मुंह खोलता नहीं। इनकी हिम्मत, इनका हौसला और बढ़ जाता है। इसके बाद ये आ जाते हैं गुड़गांव। गुड़गांव में अब वैसे भी रईसों की धरती है गुड़गांव, तो वहाँ पे ऐसे ही करोड़पतियों को ये लोग टारगेट करने लगे।
उनके INSTAGRAM पे जाते, उनके अलग-अलग डेटिंग साइट्स पे जाते हैं। जाने के बाद उन लोगों से बातचीत करते हैं, बातचीत करने के बाद उन लोगों से दोस्ती करते हैं। उसके बाद हुस्न का पूरा जाल बिछाया जाता, उनको अपने काबू में किया जाता। उसके बाद मिलने बुलाया जाता। अगर ठीक ठाक रकम लेके वो लोग आते तो फिर उनको वहीं लूट लिया जाता, अगर नहीं आते तो फिर वीडियो बनाया जाता और फिर ब्लैकमेल किया जाता। और ये सिलसिला लगभग 4 महीने से लगातार अलग-अलग लोगों के साथ चल रहा था। अब लड़की और बाकी इन दोनों लोगों ने जब अपना पूरा बयान दिया कि हमने ऐसे लूटा, ये किया, तो फिर पुलिस वालों ने कहा कि आप लोगों का सिस्टम क्या है, यानी आप लोग काम कैसे करते हैं। इसके बाद लड़की ने अपने पूरे सिस्टम के बारे में भी बताया। और फिर जब पुलिस वाले गए तो लड़की के पास से 2 लैपटॉप, बाकायदा कई एप्पल के फ़ोन यानी iPhone और अलग-अलग क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड, और अगर ऑन द रिकॉर्ड बात करूं तो लगभग 15 डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड मिले, यानी 15 ऐसे businessman थे जिनको इन्होंने लूटा और डेबिट कार्ड लेके फरार हो गए। साथ ही क्रेडिट कार्ड, और ऐसा हुस्न का जाल बिछाती कि पहले पासवर्ड जान लेती। 2 लैपटॉप मिले, वो भी बेहद हाईटेक लैपटॉप, ऐसा नहीं कि कोई सस्ते से, ऐसे लैपटॉप जो कभी हैंग ना हो, ऐसे लैपटॉप जिससे ट्रांजैक्शन से लेके सारे सॉफ्टवेयर बहुत ईजिली रन कराए जा सकें। साथ ही 3 iPhone मिले। अब तीनों iPhone में हो सकता है एक iPhone जो ये businessman थे इनका रहा हो, बाकी 2 इन्होंने यूज़ किए हैं। और ऐसे यूज़ करते थे, इनका सिस्टम ये था कि कोई भी क्राइम अपने फ़ोन पे या फिर अपने लोकेशन पे नहीं करना है, यानी एक को लूट के गए तो उसी के फ़ोन से दूसरे को लूटना है, ताकि ये सारी पहेली आपस में उलझ जाए और असल विलन कौन है उसकी कोई आइडेंटिटी या फिर उसका कोई फ़ोन ट्रेस ना हो। तो ये इनका पूरा प्लान था। यानी कायदे से देखिए कि एक लड़की जो बाकायदा ग्रेजुएशन करती है, ग्रेजुएशन करके फिर जाती है अब्रॉड, वहाँ पे पोस्ट ग्रेजुएशन करती है, उसके बाद वापस आती है तो अपनी पूरी पढ़ाई, अपनी पूरी टेक्नोलॉजी, इन तमाम चीज़ों को लोगों को फंसाने और लोगों को लूटने में इस्तेमाल करती है। और ये कहानी आपको आज इसलिए सुना रहा हूँ क्योंकि एक बड़े अजीब सब्सक्राइबर हैं, मित्र भी कह सकते हैं आप उनको, उन्होंने डिमांड की थी क्योंकि ऐसी ही कुछ घटना उनके साथ हुई, तो उन्होंने कहा कि आप ऐसी कहानियों को सुनाइए जिससे लोगों को जागरूक हो थोड़ा सा, क्योंकि आजकल ये हनी ट्रैप ऐसे ऐसे प्लेटफॉर्म पे आता है। क्योंकि आप इस पूरी कहानी का सिनारियो अगर समझेंगे तो लड़की ने ज़्यादा कुछ फोर्स करती है, ना ही ऐसा कुछ प्रिटेंड करती है कि सामने वाले को डाउट हो। लड़के को बस अपने हुस्न के जाल में फंसाती है, लड़का खुद दीवाना होकर चला जाएगा और आग और पतंगे वाला काम होगा कि अंत में पतंगे को ही जल के मरना है। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आपसे कल फिर मुलाकात होगी, लेकिन ऐसे मामलों से आप लोग प्लीज़ सचेत ज़रूर रहिएगा क्योंकि आजकल ऐसी चीज़ें बहुत हो रही हैं। तो फिलहाल ये थी पूरी कहानी। अब आपसे कल फिर मुलाकात होगी किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, अपने देश का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।